उत्रप्रदेश इटावा के जस्वंत नगर में आचारी श्री आदित्य सागर्शी महराज ससंग के सानिध्य में जस्वंत नगर के श्री दिकंबर जेन मंदिर में आयूजित हुए श्री एक हसार आठ कल्पिद्रों महामंडल विधान कारिक्रम का आयोजन 23 सितंबर से 3 अक्टूवर के मध्य किया गया इसी क्रम में 2 अक्टूवर को कारिक्रम के शिरुआत श्री जी के अभिशेक एवं शांतिधारा के साथ हुई जिसके बाद भक्तों ने विधान की मांगले किरियाओं को संपन किया एवं विश्विशांती महायग्या के साथ विधान का समापन किया इसी श्रेंखला में आचारी श्री आदित्य सागर्जी महराज का दीक्षा दिवस भी मनाया गया जिसकी शिरुआद चित्र अनावरन एवं दीप प्रजलन के साथ की गई जिसके बाद भक्तों ने गुरुदेव का पाद ब्रक्षालन एवं शिरी पर वशास्त्र भेट कर आशिरवाद प्राप्त किया कारिक्रम के मध्य पदम पुरान पुस्तक का विमुचन भी हुआ इसी के साथ आयोजक समीती की ओर से वहार से पधारे अतित्यों एवं गड़मान्य लोगों का तिलक लगा कर एवं अंग वस्त्र वा माला पहना कर सम्मान भी किया गया इस अवसर पर सभी भक्तों को गुरुदेव की अमृत्वानी श्रमण करने का सौभागय भी प्राप्त हुआ इं का उर्शा क्या हुगा तो कहा है कि वह अपने आप में कुछ कह रहा है उसने कहा है कि इंद्रियों का दमन और कसायों के समन का नाम है दीख्छा तो ऐसी वह दीख्छा कि जहां अपने इंद्रियों का समन हो जाए और कसायों का दमन हो जाए तो उसी का नाम दीख्छा होता है और कहा है कि अपने निजात्मा से संबन जोड़ लेने का नाम होता है दीख्छा 23 सितंबर से आयुजित श्रीये 2008 कल्पद्रों महामंडल विधान का समापन श्रावक्ष्राविकाओं ने विश्विशांती महायग्या में आहूती दे कर गिया जैन फोकस के लिए इटावा उत्तर प्रदेश से विर रिपोट